ये तब की बात है जब निर्देशक के आसिप फिल्म मुगल आजम बना रहे थे इस फिल्म में दिलीब कुमार और मधुबाला लीड़ रोल में थे फिल्म का एक सीन था जिसमें दिलीब कुमार को मधुबाला कुछोर से थपड़ मारना था निर्देशक के आसिप ने ये सीम मधुबाला और दिलीब कुमार दोनों को अच्छे से समझा दिया था लेकिन दिलीब इस सीम के लिए तयार नहीं थे इमधुबाला और दिलीब कुमार का उन दिनों ब्रेक अफ हुआ था दोनों के बीच बातचीत तक बन थी लेकिन फिल्म के चलते दोनों साथ में शूट कर रहे थे सब कुछ आराम से हो रहा था लेकिन निर्देशा की इस एक डिमांड ने दिलीब कुमार के होश उड़ा दि कि कहीं दिलीब कुमार अपना गुसार निकालने के चक्कर में जोर से थपड तो नहीं माच देंगे इन्हीं सवालों के बीच डिरी सहमी वो दिलीब कुमार के सामने जाकर खड़ी होगी शूट शुरू हुआ और दिलीब कुमार के हाथ पैर फूल गए लेकिन ये क्या दि मधुबाला को इतनी धीरे धीरे थपड माच रहे थे कि निर्देशक के आसिप हैरान रह गए कई बार समझाने और कई रीटेक देने के बाद भी जब दिलीब कुमार सही से मधुबाला को थपड नहीं माच पाए तो के आसिप को गुसा आ गया और उन्होंने जाकर मधुबाला को जोड़दार तमाचा जड़ दिया के आसिप के इस रूप को देख सभी शौक ड्रह गए दिलीब कुमार को कुछ समझ नहीं आया और वही मधुबाला का हाल देखने लायक था ठकपड़ों के बाद उनकी जो हालत हुई उससे सभी का दिल पसीड गया